नमस्कार एंड welcome friend, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन अवश्य प्रेस करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे।
आज मैं आपको Microsoft Word के अंदर दो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन के बारे में बताऊंगा। देखिए, पता नहीं मैं जो आज बताने वाला हूँ बहुत कंफ्यूजिंग मैटर है, बहुत कंफ्यूज करता है ये मैटर कि Margin और indents में क्या अंतर होता है और Margin हम लोग कहाँ लगाते हैं, indents कहाँ लगाते हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और पता नहीं क्यों ये ऑप्शन बहुत कोई लोग बताते नहीं हैं कि Margin और indents में अंतर क्या होता है। देखिए, प्रैक्टिकली हम लोग तो ऑप्शन तो बहुत सारे ऑप्शन Microsoft Word में सीख लेते हैं, लेकिन जब आ, काम करना होता है तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो प्रैक्टिकली जब काम कीजिएगा तो बहुत प्रॉब्लम होगा। तो उस Margin के बारे में नॉलेज होना चाहिए, प्लस indents क्या है ये इसके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। तो चलिए, ये जो कंफ्यूजिंग मैटर है Margin और indent में, इसका मैं आपको सॉल्व आउट बताऊंगा, डिफरेंस बताऊंगा और कहाँ पे यूज़ होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चाहे वो चाहे Microsoft Word 2007 हो, 2010 हो या 16 हो, कोई सा भी वर्जन हो, लेकिन आपको Margin का नॉलेज होना चाहिए, प्लस आपको indents का नॉलेज होना चाहिए, तब आप प्रैक्टिकली ज़्यादा अच्छी तरह से काम कर पाइएगा, कंफ्यूज नहीं रहिएगा। तो देखिए, जनरली क्या होता है कि सबसे पहले समझते हैं What Is Margin, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा difference between margin and indents. देखिए, मैंने यहाँ पे लिखा है What Is Margin लिखा है, प्लस नीचे उसका डेफिनेशन भी लिखा हुआ है, space between page edge and text. ध्यान से देखिएगा, space between page edge and text लिखा है। यहाँ पे दो ऐसे वर्ड है, देखिए page edge and text. Page edge का मतलब होता है पेज का किनारा, और टेक्स्ट तो आपको जानते हैं, जो टाइप करते हैं हम लोग, कुछ भी टाइप करते हैं उसको बोलते हैं टेक्स्ट, हम लोग टाइप करते हैं। अब होता क्या है कि Margin जो है, जब जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे मैं एक नया अगर जब पेज लेते हैं, चाहे कोई सा भी हो, Microsoft Word 2007 हो या 10 हो, कोई सा भी हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप पहले मैटर को समझिए। तो यहाँ पे देखिए ब्लैंक डॉक्यूमेंट लिया, उसके बाद क्रिएट में क्लिक करते हैं। अब जब भी हम लोग चाहे Microsoft Word में जब भी नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं, नया पेज लेते हैं, तो देखिएगा यहाँ पे कर्सर ब्रिंग करता है। कर्सर मतलब होता है ये जो ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रहा है ये कर्सर है। मतलब इसका मतलब ये होता है कि यहाँ से हम लोग टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिख दिया मैंने Margin, ये देखिए मैंने लिखा है Margin. अब सवाल उठता है कि टेक्स्ट मेरा जब भी टाइप हो रहा है यहाँ से टाइप हो रहा है, तो ये है पेज का किनारा। ध्यान से देखिएगा, ये है पेज का किनारा और यहाँ पे मैं टेक्स्ट टाइप किया, मैं टाइप टाइपिंग मेरा स्टार्ट हुआ। तो ये जो पेज के किनारा से लेके टेक्स्ट जिस जगह से टाइप करते हैं that is called margin. ये स्पेस जो है ये Margin हम लोग देते हैं, यहाँ से लेके स्पेस का ये है Margin. मतलब टेक्स्ट जिस जगह से आपने टाइप स्टार्ट किया है और ये पेज का किनारा से, that is margin. Simple way में मैंने आपको समझा दिया कि पेज के किनारा से लेके जिस जगह से आप टाइप टेक्स्ट टाइप करते हैं वो Margin होता है। अब हो सकता है ये लेफ्ट लेफ्ट Margin हो गया, ये आपका टॉप है, यहाँ से यहाँ इससे टाइप यहाँ से करते हैं हम लोग, और और ये है आपका राइट, यहाँ पे देखिए राइट Margin, यहाँ पे रूलर ऊपर स्केल दिया हुआ है, इससे भी आप समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ से मतलब ये पेज का बार बार मैं इसलिए रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि आप अच्छी तरह से समझ जाइए मैटर। तो पेज के किनारे से जिस जिस जगह से हम लोग टेक्स्ट टाइप करते हैं दैट इज़ कॉल्ड margin. ये है आपका लेफ्ट लेफ्ट तरफ से Margin है, राइट यहाँ तक जहाँ तक टेप टेक्स्ट आपका टाइप होगा उस पेज या राइट हैंड साइड से जो Margin है, राइट Margin मतलब होता है जो आपके दाहिने तरफ, जब हम लोग टेक्स्ट यहाँ से लेकर यहाँ तक टाइप करेंगे तो जहाँ तक टेक्स्ट टाइप होगा और पेज का राइट हैंड साइड का जो किनारा है वहाँ से लेकर वहाँ तक दैट इज़ राइट margin होता है। तो ये क्लियर हो गया होगा मैं उम्मीद करता हूँ। जिस जगह से आप टेक्स्ट टाइप करते हैं लेफ्ट जो किनारे पेज के एज से लेके जहाँ पे टाइप करते हैं दैट इज़ कॉल्ड margin, वो स्पेस को हम लोग बोलते हैं Margin. अब सवाल उठता है indent, indent किसे कहते हैं, चलिए वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए What Is Margin दिया हुआ है, यहाँ मैंने लिखा है space between page edge and text, मतलब यहाँ से देखिए यहाँ से मेरा टेक्स्ट टाइप हुआ, ये रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा होगा, ऊपर में ये जो दिखाई दे रहा है ये आपका indent, यहाँ से ये आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक this is called margin, space between page edge and text, ये समझ में आ गया। अब आते हैं what is indents. Indents क्या होता है, space between margin and text. देखिए दोनों में अंतर सिर्फ इतना ही है, space between margin and text लिखा है, यहाँ लिखा है पेज एज एंड टेक्स्ट, यहाँ लिखा है Margin और टेक्स्ट का जो स्पेस है, वो जो बिटवीन जो स्पेस है उसे हम लोग बोलते हैं indents. अब ये indent जो है Margin और टेक्स्ट का जो बीच का जो ये दूरी है उसको हम लोग बोलते हैं indents. अब indents क्या है देख लीजिए यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल जब भी हम लोग टाइप करते हैं तो यहाँ से स्टार्ट कर, यहाँ से कर्सर ब्लिंक करता है, तो उसके बाद क्या होता है, ये जो Margin से लेकर यहाँ तक का जो दूरी है उसको बोलते हैं हम लोग indents बोलते हैं। मतलब मान लेते हैं यहाँ पे मैं टेक्स्ट टाइप करता हूँ, देखिए यहाँ पे मैं यहाँ पे यहाँ से टाइपिंग मेरा चालू हुआ है, ये Margin हो गया, यहाँ से मेरा Margin सेट किया हुआ है यहाँ। अब मैं मान लेते हैं यहाँ पे फिर से मैं नीचे अगर क्लिक करता हूँ, ये देखिए मैं नीचे क्लिक किया, अब यहाँ पे लिखता हूँ indent, I N D E N T S, indents लिख दिया। अब देखिए जब भी हम लोग टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं तो यहाँ से टाइप हो रहा है, ये भी यहीं से टाइप हो रहा है, ये मेरा Margin हो गया। अब देखिए ये Margin यहाँ पे ध्यान से देख लीजिए, ये मेरा Margin है, यहाँ से लेके ये Margin है। अब इसको क्या करते हैं, सपोज इसको मैंने सिलेक्ट किया, अब थोड़ा सा यहाँ से मैं देखिए यहाँ से इसको बढ़ाता हूँ, ध्यान से देखिएगा थ्री पॉइंट यहाँ पे ले आया। अब देखिए ये जो Margin से लेकर मैंने जो यहाँ तक को बढ़ाया, ये टेक्स्ट को मैंने यहाँ तक बढ़ाया है, थोड़ा सा इसको ऊपर ले जाते हैं जब आप और अच्छी तरह से समझ पाइएगा। ये देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ से मेरा टेक्स्ट स्टार्ट हुआ, ये Margin हो गया। अब मैंने देखिए यहाँ से लेकर टेक्स्ट को यहाँ तक ले आया, ये देखिए यहाँ तक मैंने ले आया, मतलब ये Margin से लेकर टेक्स्ट का दूरी तक, मतलब Margin मेरा यहाँ से है और यहाँ तक मेरा टेक्स्ट यहाँ तक स्टार्ट हुआ है। तो ये Margin से लेके टेक्स्ट जिस जहाँ तक है वो जो स्पेस है उसे हम लोग indents बोलते हैं। फॉर एग्जांपल के तौर पे देखिए मैंने यहाँ पे इंसर्ट में अगर जाते हैं, अब मैं एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ, ये देखिए मैं यहाँ पे एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया, ध्यान से देखिए अब तो ये जो है margin मेरा यहाँ तक है, यह margin है मेरा यहाँ तक margin है, मतलब जो भी टेक्स्ट हम लोग लिख रहे हैं यहाँ तक लिख रहे हैं, ये स्पेस ए पेज एज से लेके यहाँ तक हो गया, ये margin हो गया। अब margin जो है मेरा यहाँ तक, अब यहाँ से लेके मैंने टेक्स्ट को यहाँ तक दूरी तक बढ़ा दिया, मतलब margin से लेके ये जो टेक्स्ट का दूरी है, ये जो स्पेस है, इसको हम लोग indent बोलते हैं। अब मैं उम्मीद करता हूँ ये कन्फ्यूज़न जो है क्लियर हो गया होगा आपको कि margin क्या है और आपका indents क्या है। Margin मतलब होता है पेज का किनारे से लेके जिस जगह से आप टेक्स्ट टाइप करते हैं वो स्पेस को हम लोग margin बोलते हैं। indent होता है margin जहाँ पे है, margin से अगर टेक्स्ट को आप बढ़ा देते हैं इधर तो उस स्पेस को वहाँ से margin से लेके जिस जगह तक आपका टेक्स्ट है उसको हम लोग बोलते हैं indents. अब आते हैं और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है, what is margin, space between page edge and text, space between margin and text. तो डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा कि margin क्या है और indents क्या है। अब सवाल उठता है कि हम लोग indents कहाँ यूज़ करते हैं, प्रैक्टिकली क्या होता है, हम लोग जो लाइन है, जो paragraph जब हम लोग बनाते हैं, paragraph यूज़ करते हैं, paragraph हम लोग टाइप करते हैं, तो देखिए जो पहला लाइन हम लोग उसको हो सकता है थोड़ा सा आगे करते हैं, थोड़ा सा पीछे करते हैं, तो पहला लाइन को आगे पीछे करने के लिए paragraph में हम लोग indent का यूज़ करते हैं। और जो आपका ये जो है आपका margin है, पूरा डॉक्यूमेंट को सेटअप करने के लिए, डॉक्यूमेंट जो होता है, जो पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट, होल डॉक्यूमेंट को सेटअप करने के लिए हम लोग ये margin का यूज़ करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए मेरा पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे देखिए पूरा ये डॉक्यूमेंट है। अब यहाँ देखिए, यहाँ ऊपर में इतना स्पेस दिया हुआ है, यहाँ से यहाँ तक margin सेटअप किया हुआ है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये देखिए पूरा का पूरा यहाँ तक है, ये देखिए स्पेस यहाँ से लेकर यहाँ तक सेटअप किया हुआ है, ये margin हो गया, ये पूरा का पूरा, ये आपका राइट हैंड साइड का margin है देखिए। फिर नीचे अगर आते हैं हम लोग पेज का नीचे, ये बॉटम margin है यहाँ सेट किया हुआ, मतलब ये जो गैप है यहाँ से लेके यहाँ तक नीचे में, ये है बॉटम margin, यहाँ से margin दिया है, ये लेफ्ट margin है, ये राइट margin है। उसके बाद ये टॉप का जो स्पेस हम लोगों ने छोड़ा है पेज के किनारे से लेके जिस जगह तक टेक्स्ट है वो टॉप वाला margin हो गया। अब मान लेते हैं जो पहला वाला लाइन है, देख ध्यान से देख लीजिएगा, ये जो पहला लाइन है, अगर मान लीजिए इसको थोड़ा सा मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ से थोड़ा सा इसको बढ़ा देता हूँ, ये देखिए यहाँ तक टू पॉइंट तक बढ़ा दिया। अब ध्यान से देखिए जो मेरा margin है, मेरा यहाँ से लेके यहाँ तक ये स्पेस है, मेरा margin का यहाँ से यहाँ तक है, ये margin हो गया। अब देखिए margin से लेके मैंने ये जो margin है यहाँ से लेके पहला वाला लाइन को मैंने यहाँ से यहाँ तक बढ़ा दिया, यहाँ पे आपको दिख रहा हो ये है टू पॉइंट तक बढ़ाया मैंने, इसको बोलते हैं हम लोग indents. तो होल डॉक्यूमेंट को जब सेटअप करना होता है तो हम लोग या margin का यूज़ करते हैं, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम कितना देना है वो सेटअप करते हैं। indents का क्या होता है, लाइन लाइन को सेटअप करते हैं। कभी कभी क्या होता है paragraph और margin को हम लोग सेटअप करने के लिए हम लोग indent का भी यूज़ करते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि margin क्या है और indents क्या है।
हो सकता है मैं एक ही बात को बार बार रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए कि margin क्या है और इंडेंट्स क्या है। हम लोग पर्टिकुलरली margin जो होता है पेज का किनारा से लेकर आपका जिस जगह से टेक्स्ट टाइप करते हैं, चाहे वो लेफ़्ट हो, अगर राइट में भी है तो ये मेरा margin यहाँ से लेकर और ये मेरा स्पेस जो है, ये पेज का किनारा से लेकर टेक्स्ट तक ये हो गया आपका margin. और ये है जिस जगह से ये जो margin दिया है, margin से लेकर जिस जगह तक टेक्स्ट को हम लोग मूव करते हैं दैट इज़ कॉल्ड इंडेंट्स। ये छोटी छोटी बारीकियों वाला जो मैटर है बहुत कोई बहुत कंफ्यूजिंग मैटर है, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये सॉल्व आउट हो गया होगा। और भी कुछ जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।